Hello friends, welcome to JANI TALKS। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों ये जो Mock Test है वो इकतीसवां रहने वाला है। अगर दोस्तों इससे पहले के 30 Mock Test या फिर 30 क्लासेस आपने नहीं देखी हैं तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं, hp police constable exam नाम से होगी। और आज की इस वीडियो में दोस्तों हम रीजनिंग, हिंदी और इंग्लिश सेक्शन से बहुत ही शानदार प्रश्न डिस्कस करने जा रहे हैं। दोस्तों बने रहिए वीडियो में अंत तक। और दोस्तों जो पेपर का लेवल है वो काफ़ी बढ़िया रहने वाला है, यानी कि मॉडरेट लेवल जो है इस Mock Test का रहने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न है, which one of the following is different from the rest. तो दोस्तों आपको बताना है इन ऑप्शन में से कौन सा इन चारों में से एक भिन्न है। ऑप्शन है सोसाइटी, फैमिली, चर्च या फिर क्लब। तो दोस्तों ये जो प्रश्न पूछे गए थे, ये जो प्रश्न मैं डिस्कस कर रहा हूँ ये हमीरपुर बोर्ड के प्रश्न हैं। और दोस्तों जो आंसर डिस्कस करूंगा वो भी मैं इनकी ऑप्शन आंसर की के अकॉर्डिंग ही करूंगा। तो मैंने बता दिया, आपको बताना है इनमें से डिफरेंट कौन सा है, सोसाइटी, फैमिली, चर्च या फिर क्लब। तो दोस्तों इसका जो ऑप्शन ए है सोसाइटी जो है वो सही हो जाएगा। लेकिन दोस्तों इस प्रश्न में मुझे डाउट लग रहा है, वैसे आंसर की में इसका आंसर जो था वो था सोसाइटी, लेकिन आपको कंफ्यूजन है। अगर आपको लगता है इसका कोई आंसर और है तो आप कमेंट अवश्य करें। अगला प्रश्न है, as class is related to black board in the same way cinema hall is related to which. जिस तरह कक्षा का संबंध श्याम पट से है वैसे ही सिनेमा हॉल का संबंध किससे है। तो दोस्तों class is related to black board in the same way cinema hall is related to which. तो दोस्तों क्लास जो होती है उसके सामने लगा होता है ब्लैक बोर्ड, तो जैसे ही सिनेमा हॉल होता है वहाँ पर लगी होती है स्क्रीन, तो इसका ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा, स्क्रीन। अगला प्रश्न है, in a code prefix is written as R G T H G E by sorry E B then brown is written as. तो आपको बताना है दोस्तों किसी जो को परफेक्ट है किसी कोड में इस तरह लिखा जाता है, तो आपने बताना है ब्राउन को उसी कोडिंग में किस तरह लिखा जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर जो कोडिंग इस्तेमाल हुई है जैसे परफेक्ट, तो पी में जैसे पी के बाद आता है पी क्यू आर, तो दोस्तों एक स्पेस दिया हुआ है, उसके बाद ई के बाद एक छोड़ के एफ, उसके बाद जी, तो इस तरह का एक एक स्पेस छोड़ के अगला लेटर दिया हुआ है। तो उसी तरह ब्राउन को दोस्तों लिखा जाएगा बी, सी को छोड़ के फिर आएगा डी, फिर आर को छोड़ के आर, और आर के बाद आएगा एस, और उसके बाद टी, और उसके बाद ओ, तो एम एन ओ पी, और उसके बाद क्यू आएगा, तो डी टी क्यू। तो दोस्तों डी टी क्यू जो बनता है वो बनता है ओनली ऑप्शन 4 में, ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा, D T Q by P जो है ये ब्राउन का कोडिंग हो जाएगी।
अगला प्रश्न है, from four to forty nine how many numbers which are divisible by four and sum of their digits be nine. चार से फोर्टी नाइन तक ऐसी कितनी संख्याएं हैं जो चार से भाज्य हैं और उनके अंकों का योग जो है वो नौ आता है। तो दोस्तों आपको बताना है चार से लेके उनचास तक ऐसी कितनी संख्याएं हैं जो चार से डिविजिबल है और उनके अंकों का योग जो है वो नौ आता है। तो दोस्तों चार से उनचास के बीच में ओनली एक संख्या है थर्टी सिक्स जो हो चार से विभाजित है और उनके अंकों का योग नौ आता है। जैसे थर्टी सिक्स, थ्री सिक्स और छः और तीन नौ हो गए, ओनली एक संख्या आती है। तो ऑप्शन जो ए है वो सही हो जाएगा वन। दोस्तों आपके लिए एक महत्वपूर्ण सूचना है, अगर आप hp police constable exam की तैयारी कर रहे हैं और एग्ज़ाम को क्रैक करना चाहते हैं तो आप Pariksha App की टेस्ट सीरीज़ बाय कर सकते हैं। कूपन कोड जानी फिफ्टी यूज़ कर लेना, जिससे आपको फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा और आप अपने आप को एनालाइज कर पाएंगे अच्छी तरह से कि आपकी तैयारी कितनी हुई है और आपको किस सेक्शन में इम्प्रूवमेंट की आवश्यकता है। चलिए शुरू करते हैं अगले प्रश्न से। अगला प्रश्न है, A is brother of B, C is sister of B, how is B related to A. A B का भाई है, सी बी की बहन है, तो आपने बताना है बी का ए से क्या संबंध होगा। तो दोस्तों यहाँ पर हमें ए बी का भाई है, ए का तो जेंडर पता है, लेकिन यहाँ पर बी का हमें जेंडर पता नहीं है कि बी का ए से क्या संबंध होगा, बी लड़की है या फिर लड़का है। तो दोस्तों इसका ऑप्शन जो डी है वो सही हो जाएगा, डाटा इनएडिक्वेट यानी कि डाटा पर्याप्त नहीं है। अगला प्रश्न है स्टेटमेंट से, आपको स्टेटमेंट और कंक्लूजन दी हुई है, आपने चूज करना है इनमें से कौन-कौन से सही हैं। स्टेटमेंट है दोस्तों सम ट्रीज आर पेन्स और अगली स्टेटमेंट है ऑल पेन्स आर पेंसिल। तो दोस्तों कुछ पेड़ पेन हैं और सभी पेन पेंसिलें हैं, तो आपको बताना है इनमें इसका आंसर क्या होगा, कौन-कौन से जो निष्कर्ष हैं वो सही हैं। तो दोस्तों कुछ पेंसिलें पेन हैं तो हाँ सही है, कुछ पेंसिलें जो वो हैं वो पेन हैं। अगली स्टेटमेंट है सभी पेड़ पेन हैं, तो दोस्तों ये गलत है, कुछ पेड़ पेन हैं जो पहला स्टेटमेंट है उसमें लिखा है, और कुछ पेड़ पेंसिलें हैं ये भी सही है, और कुछ पेंसिलें पेड़ हैं ये भी सही है। तो दोस्तों ऑप्शन यहाँ पर गलत दिया हुआ है, एक दो दो को छोड़ के एक तीन और चार जो हैं ये सही हो जाएंगे। तो इसमें ऑप्शन जो है वो गलत दी हुई है, एक तीन और चार जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है इंग्लिश से प्रश्न है, इनमें दोस्तों आपको बताना है यहाँ पर कौन सा अप्रोप्रिएट वर्ड आएगा, इस ब्लैंक में आपने अप्रोप्रिएट वर्ड भरना है फिल इन ब्लैंक में। दोस्तों प्रश्न है the lion sprang dash dash the cow, option है अपॉन, ऑन, ओवर या फिर ऑफ। तो दोस्तों the lion sprang over the cow, तो इसका ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा, स्प्रैंग अपॉन प्रयोग किया जाएगा। The lion sprang upon the cow, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, be content dash dash but you have. Option है विद, बाय, ऑफ या फिर इन। तो आपको बताना है be content dash dash but you have, क्या आएगा यहाँ पर इस ब्लैंक में। तो दोस्तों be content with you but you have, तो इसका ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा। Be content with you but you have, option A correct हो जाएगा। अगला प्रश्न है, I beg to differ dash dash you on the subject. आपने बताना है इसमें क्या आएगा, I beg to differ dash dash you on the subject. दोस्तों I beg you differ का अर्थ होता है दोस्तों मैं क्षमा, क्षमा करना, मैं आपसे असहमत हूं, तो इसका अर्थ होता है तो I beg to differ with you on the subject, तो इसके साथ दोस्तों विद का प्रयोग किया जाएगा। I beg to differ with you on the subject, option B सही हो जाएगा, विद आएगा यहाँ पर। अगला प्रश्न है, the poor beggar was blind dash dash one eye. तो यहाँ पर बताना है आपने क्या आना है, इन, ऑफ, टू या फिर by. The poor beggar was blind by one eye, तो इसका ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा, बाय का इस्तेमाल किया जाएगा यहाँ पर। अगला प्रश्न है, you are trying to drag me dash dash a controversy. You are trying to drag me dash dash a controversy, आपने बताना है यहाँ पर क्या आएगा, इन, इनटू, फ्रॉम या फिर फॉर। तो दोस्तों यहाँ पर इनटू का प्रयोग किया जाएगा, you are trying to drag me into a controversy. अगला प्रश्न है, the cat is hiding from us dash dash the table. तो दोस्तों the cat is hiding from us under the table, तो ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा, अंडर का प्रयोग किया जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, अगला तेरहवें और चौदहवें प्रश्न में आपने बताना है दोस्तों नियरेस्ट मीनिंग, यानी, यानी कि आपको इसमें इसका सिनोनिम बताना है। तो दोस्तों जो एमनेस्टी है आपको इसका सिनोनिम बताना है। एमनेस्टी का अर्थ होता है दोस्तों जैसे क्षमा करना या फिर क्षमा याचना। तो दोस्तों इसका ऑप्शन जो डी है वो सही हो जाएगा, जनरल पैरडन, ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, आपको डिक्री का सही नियरेस्ट मीनिंग बताना है। डिक्री का सही मीनिंग क्या होगा, नियरेस्ट मीनिंग। तो दोस्तों डिक्री का अर्थ होता है एक ऑर्डर जारी करना एक अथॉरिटी के द्वारा, तो इसका ऑप्शन, अ, गवर्नमेंट के द्वारा या फिर रूलर के द्वारा, तो an order by one in authority, तो इसका ऑप्शन जो ए है वो सही हो जाएगा, an order by one in authority decree का सही अर्थ हो जाएगा, यानी कि नियरेस्ट मीनिंग हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अगले प्रश्न में दोस्तों आपको इसका एंटोनिम बताना है, ये जो ऑप्शन है।
पहला वर्ड है फेमस। तो दोस्तों आपको फेमस का सही एंटोनिम बताना है। तो दोस्तों फेमस होता है जैसे प्रसिद्ध या फिर विख्यात। तो इसका जो एंटोनिम हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा ऑब्स्क्योर। ऑब्स्क्योर का अर्थ होता है दोस्तों धुंधला या फिर ऐसे मिटा हुआ, इनकी जान पहचान ना हो उसकी, तो ऑब्स्क्योर उसके लिए इस्तेमाल किया जाता है। अगला प्रश्न है, आपको बिनाइन का एंटोनिम बताना है। बिनाइन का एंटोनिम क्या होगा? तो दोस्तों बिनाइन जो होता है इसका अर्थ होता है दयालु या फिर कोमल के उसमें। तो दोस्तों इसका जो सही हो जाएगा मेलिंजेंट जो है इसका सही एंटोनिम हो जाएगा दोस्तों, क्योंकि मेलिंजेंट का अर्थ होता है दोस्तों घातक। अगला प्रश्न है, जिसका पहले जन्म हुआ हो उसके लिए एक शब्द चुनना है। तो उसके लिए एक शब्द होगा दोस्तों अग्रज, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, आपको दाता का विलोम शब्द बताना है। दाता का विलोम शब्द क्या होगा? तो दोस्तों दाता या फिर जिसे दानी कहा जा सकता है, तो इसका जो विलोम शब्द हो जाएगा वो हो जाएगा कृपण, जिसे कंजूस कहा जाता है। तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा कृपण। अगला प्रश्न है, आपको तीक्ष्ण का विलोम शब्द बताना है। तीक्ष्ण का विलोम शब्द क्या होगा? तो दोस्तों तीक्ष्ण का जो सही अर्थ होता है वो होता है जैसे तेज, नुकीला या फिर कुशाग्र बुद्धि वाला, तेज बुद्धिमान। तो दोस्तों इसका जो विलोम शब्द हो जाएगा वो हो जाएगा कुंठित। ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा। कुंठित का अर्थ होता है दोस्तों ऐसे मूर्ख जैसा। अगला प्रश्न है, हिंदी का ही है। अगला प्रश्न आपको अनुपम का पर्यायवाची शब्द बताना है। दोस्तों अनुपम का जो पर्यायवाची शब्द हो जाएगा वो हो जाएगा अद्वितीय, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, आपको सूर्य का पर्यायवाची शब्द बताना है। तो दोस्तों यहाँ पर वो पूछा है कि सूर्य का पर्यायवाची शब्द कौन सा नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पर सूर्य का जो पर्यायवाची शब्द नहीं है वो है सविता, ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा। बाकी कुंदन, दिनकर और रवि जो हैं भास्कर, ये है सूर्य के पर्यायवाची शब्द हैं। अगला प्रश्न है, चतुर्भुज में कौन सा समास है? तो दोस्तों चतुर्भुज में समास है चार भुजाओं वाला, जिसकी चार भुजाएं हैं दोस्तों, तो ये है बहुव्रीहि समास। तो ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा। इसमें द्विगु समास भी हो सकता था। अगला प्रश्न है, जो मीठा वचन बोलता है उसके लिए एक शब्द। तो दोस्तों उसके लिए एक शब्द हो जाएगा मिष्टभाषी, ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा मिष्टभाषी। और जो काम बोलता है उसके लिए मितभाषी। मुमूर्षा, मुमूर्षा क्या होती है दोस्तों? मुमूर्षा होती है दोस्तों मरने की इच्छा करना। अगला प्रश्न है, सुशब्द बताना है आपको, लक्ष्मण किस तरह लिखा जाता है? दोस्तों लक्ष्मण लिखा जाता है, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। लक्ष्मण जो है वो इस तरह लिखा जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, आपको सावधान की, आपने सावधान की संधि विच्छेद करना है। तो सावधान का जो संधि विच्छेद होता है वो होता है स प्लस अवधान, ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा।
तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thanks for watching, God bless you all.